असलाम अलेकूम विल्कम बैक टू अंचुम का किचन एंड व्लॉग तो दोस्तों अजहम जा रहे थे देमाड बच्चों के लिए स्कूल खुलने वाला है यहां जून में स्कूल स्टार्ट होता है तो बारिश शुरू हो जाती है तो बारिश में मुझे बाहर जाना बिल्कुल भी प्रसंद नहीं है तो हमने सोचा कि अभी जाके थोड़ा बुच्चों के लिए बैक बॉटल टिफिन और थोड़ी स्टेशन करें दिया और थोड़ी स्टेशनरी करें दी टिफिन बॉटल बहुत सारी चीजे बहुत ही अच्छी और बहुत ही अपने वजट में है और अब हम जाएंगे उपर के फ्लोर पे और आप लोगों की साथ शेर करेंगे थोड़ी कीचन से अटाइच चीजी तो यह दिखिए क और को रोटि यह कसके का आए है इस इसमें हम रोटी भी सेख सकते हैं और बहुत सारे चीजें घरन भी कर सकते हैं कि अधिक घ्र गर्त गर्षट अलु है यह देखिए यह बोटल स्टेल का इसमें आप चाय भी रख सकते हैं और यह आगे कोफी मग के सेंटर पर देखिए कितने अच्छे चे कोफी मग है यह चॉपर तो मुझे बहुत ही ज्यादा पसंद आया और इसमें जिसा कि आप चाइनिज भाजी है और प्याज है बड़ी बड़ी चीजे इसमें आप कर सकते हैं चॉप कर सकते हैं यह देखिए टिफिन बहुत ही अच्छी टिफिन लगी मुझे और मैंने तो बच्चों के लिए ले लिया टिफिन बॉटल बैब इस्टेशनेरी सारी चीजें खरीज ली और यह चुटी-चुटी कटोरी जिसे की सॉस चिटनी सर्फ करने के लिए बहुत अच्छी थी और प्राइज भी बहुत अच्छा इसका 13 रुपीज की एक कटोरी है और यह चमज सर्विंग और यह चुटी-चुटी जार देखें कितने खुबसूरत लग रहे हैं बहुत ही अच्छा है यह एक जार का प्राइस ट्वाइज था अच्छा इदेखें कितने खुबसूरत लग रहे किचन में रखने के लिए सब सारी चीजें और यह फैन तो देखें बहुत ही प्यारा है किचन में भी रख सकते आप और अपनी कार में भी लगा सकते हैं बहुत खुबसूरत था और इसको हम चार्ज कर सकते हैं यह चार्जिंग फैन है और यह है अंडा बॉयल करने वाला यह एलेक्रिक है इसमें साथ अंडे एक साथ आप आसानी से बॉयल कर सकते हैं अब आगे हम पैन और कढाई के सेंटर पे तो यहां देखे बहुत अच्छे चिपैन और यह कढाई देखे कितनी खुबसूरत लग रही है जिसे कि आप मतन कढाई जो भी बना है जिसमें सर्फ करें बहुत अच्या लगे इसमें आप पैनकेक, गुडिंग, इडली और मॉ आराम से बना सकते हैं यह देगे है डोर मैट बहुत ही प्यारा खुश्चूरत इसका कलर है तो वैंने सुचा कि यह सब सारी छोटी-छोटी चीज आप लोगों के साथ भी आज शेयर करते हैं और यह है बच्चों को सुलाने वाला बुसर इसके बैक साइड में प्लास्टिक आएउन लगा हूआ है और व्यकार कपिड़ा है और यह टोविल कि ईक टकर यह तोड़ बहुत ही इकडन स्वाफ जाल ताए ताए अब यह आगे तोड़माट बहुत ही स्मूथी डोड़ मैट बहुत अच्छा आप बेड के पास भी इसको भी पिछा सकते है और दर्वाज अज़े पर भी बिचा सकते हैं, सॉफ्टी एकडम बिल्कूल भी स्मूध थी, अब ये आगया है बेडशीट की तरफ, बहुत अच्छी ची कॉटन की बेडशीट भी थी, तो मैंने इसमें से एक बेडशीट भी खरी दी, डबल बेड की, मुझे बहुत पसंद आई, गेवाल इसका कलर भी बहुत प्यारा था, तो मैंने की वाली बेडशीट भी खरी दी, और ये आगये स्कूल बैग की तरफ, तो मुझे तीन-चार बैग लेने थे बच्चों के लिए, तो मैंने डीमार्स ही बैग ले लिया बच्चों का, बोटल, बोटल्स की बहुत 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 बच्चों के लिए अलग अलग तरीके की जार किचन में रखने के लिए एर्टाइट जार है इसमें एक किलो की चीज आसानी से आप रख सकते हैं, जैसे कि एक किलो शक्तर, नमक, चाय, पत्ती और ये एर्टाइट बॉक्स है जिसमें की आप ड्राइफूट वगरा रख सक करते हैं, ये स्टोरेज बॉक्स है, आप इसमें बची हुए चीज है कि फ्रीज में अच्छे से स्टोरेज कर सकते हैं, ये भी स्टोरेज बॉक्स है, ये बास्केट्स है, बहुत अच्छी ची क्वालिटीज है, वराइटीज है, बास्केट्स की भी, आप अच्छे से आरेंज कर सकते हैं बॉटल्स वगैरा यह बड़ा बास के ठेस में जैसे कि आप कपड़े रख सकते हैं बच्चों के छोटे-छोटे साड़िआ चीजसे रख सकते हैं यह कंटेनर इसे भी आप फ्रेज में स्टोरेज की जधा रख सकते हैं यह वाला टिफिन बॉक्स भी छोटे बच्चे के लिए बहुत अच्छी लग रहे थी तो मैंने यह भी ले ली और यह हैंगिंग वास इसमें आप फ्लावर लगा सकते हैं अच्छी कोई भी फ्लावर आप लगा के खिर्की की ग्रिल में टांग जीजे बोटल की बहुत सारी अच्छी बोटल थी तो हमने इसमें से चार बोटल बच्चों के लिए खरीद ली थी अब यह है एर्टाइट कंटेनर आप इसमें अच्छी से सारी चीजें स्टोरेज कर सकते हैं जैसे की आटा है दाल है यह दस किलो तक का था और यह छोटे-छोटे एर्टाइट बॉक्स स्टोरेज बोक्स यह भी बहुत सस्ते थे बहुत अच्छे अब आगे हम स्टेशनेटी की तरफ यहां से मैंने बच्चों के लिए पैन, पैंसिल, रबर, कलर यह सारी चीजें खरीद ली बच्चों के लिए और यह हैर पिन है तो मैंने इसमें से एक हैर पिन ली और हैर बै और यह देखिए गेवाली चपल भी मैंने अपने लिए खरीद ली आज क्या व्लॉग हम यहीं पे खतम करते हैं तो कैसा लगा हमारा आज का यह व्लॉग आप लोगों को अगर पसंद आया तो लाइक शेयर कमेंट तो बनता ही है और चैनल पे आई गये हैं तो सब्स्क्रा सब्सक्राइब लोग झाल झाल झाल